Hello friend, welcome to the channel Solution. हमारे मेडिसिन फार्माकोलॉजी की सीरीज़ में हमने एक और प्रोडक्ट को लिया हुआ है आज इसके एक्सप्लेनेशन करने के लिए। ये मार्केट प्रोडक्ट का नाम है एसेक्लोफार्म प्लस, मतलब इस पे कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग होंगे तभी इसमें प्लस लिखा हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस ब्रांड नेम में कौन-कौन से एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, इन एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट का इंडिविजुअल क्लास या सब क्लास क्या है और इनके काम करने के तरीके क्या हैं। एसेक्लोफार्म में दो ड्रग का कॉम्बिनेशन है। पहला ड्रग आपका एसेक्लोफेनाक है और जो दूसरा ड्रग है आपका वो है पैरासीटामॉल। ये दोनों टैबलेट डोजेस फॉर्म के रूप में आ रहे हैं, किसी और फॉर्म में भी अवेलेबल हो सकता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। असल में जो उसका काम है वो उसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट के नेचर के ऊपर डिपेंड करता है। डोजेस फॉर्म तो मात्र उसको इंट्रोड्यूस करने के लिए है। एसेक्लोफेनेक एंड पैरासीटामॉल यूं तो दोनों एक ही कैटेगरी को बिलोंग करते हैं और इन दोनों की कैटेगरी का जो नाम है वह है NSAID, यानी कि non steroidal anti inflammatory drug. ये एक ऐसे ड्रग होते हैं जो कि इन्फ्लामेशन, पेन और फीवर इनको ठीक करने का काम करता है। इन NSAID category के अंदर भी अलग-अलग तरह के क्लासेस होते हैं और वो क्लास कुछ इस तरीके से हैं। पहला जो क्लास होता है वो नॉन सेलेक्टिव होते हैं। नॉन सेलेक्टिव मतलब ये आपके जो पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल कॉक्स वन या फिर कॉक्स टू, इन दोनों को अफेक्ट कर सकते हैं। दूसरा जो क्लास होता है वो प्रीफरेंशियल कॉक्स टू इनहिबिटर का होता है, जो कोशिश करते हैं कि कॉक्स टू को अफेक्ट किया जाए, ना कि कॉक्स वन को। और जो तीसरा क्लास होता है हमारा वो होता है सेलेक्टिव कॉक्स टू इनहिबिटर, जो ये कोशिश करते हैं कि सेलेक्टिव तरीके से कॉक्स टू को इनहिबिट किया जाए। अब यहाँ पे आपको समझ में तो आ गया कि इसके क्लास सब क्लास कौन से हैं। यहाँ पे एक क्लास और एक्स्ट्रा ऐड है जिसमें हम बात करते हैं एंटीपायरेटिक एजेंट के बारे में, जिसके अंतर्गत हमारा पैरासीटामॉल पीसीएम को शॉर्ट में बोलते हैं वो आ जाता है। तो चलिए अब आप पूरे चीज़ों को समझ रहे हैं तो अब आप कॉक्स का मतलब समझ लीजिए। ये कॉक्स है क्या? कॉक्स के दो टाइप आपने देखे, कॉक्स वन और दूसरा था आपका कॉक्स टू। ये दोनों क्या हैं और किस लिए रिस्पॉन्सिबल हैं? ये जो कॉक्स है, चाहे वो कॉक्स वन और कॉक्स टू है, वो आगे जाकर के आपके लिए जो पेन के रिस्पॉन्सिबल हैं, पेन के लिए केमिकल मीडिएटर है प्रोस्टाग्लैंडिन, इनको सिंथेसिस करने का काम करता है। तो कॉक्स वन या फिर कॉक्स टू ये दोनों आगे जाएंगे और कॉक्स पाथवे, इसको हम लोग साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे बोलते हैं, इनके फलस्वरूप प्रोस्टाग्लैंडिन बनाएंगे। और ये प्रोस्टाग्लैंडिन तीन एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एक पेन के लिए, दूसरा फीवर के लिए और तीसरा इन्फ्लेमेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अगर आप इन तीनों में से किसी को भी नहीं चाहते हो तो आपका मेन ऑब्जेक्ट है कि आप इस प्रोस्टाग्लैंडिन को अफेक्ट करने से रोक दें, यानी कि बनने से रोक दें। तो अभी आपने देखा कि प्रोस्टाग्लैंडिन को बनने से हमने रोक दिया इस तरीके से, लेकिन ये बना कैसे? ये बना था आपके कॉक्स वन से या तो कॉक्स टू के पाथवे से। तो आपको अल्टीमेटली क्या करना चाहिए, आपको कॉक्स वन या कॉक्स टू को अफेक्ट करना चाहिए, इनको इनहिबिट करना चाहिए। अब कॉक्स वन और कॉक्स टू के हैं का नेचर, इनका फार्माकोलॉजी क्या है वो भी जान लीजिए, ताकि ये समझना आसान हो सके ये किस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं।
बेसिकली अगर आप देखा जाए तो कॉक्स वन को हम कॉन्स्टिट्यूटिव इन नेचर बोलते हैं। ये हमारे बॉडी में एनी टाइम प्रेजेंट होता है और इसका एक स्पेसिफिक काम है वो ये कि आपके जीआई में जो म्यूकस मेम्ब्रेन है इनको बनाना और साथ में बाइकार्बोनेट का प्रोडक्शन करते रहना ताकि एसिड के अटैक से इसको बचाया जा सके। ये एसिड से प्रिवेंट करने का काम करता है। जबकि COX two inducive in nature है। इंड्यूसिव नेचर मतलब होता है कि इसको इंड्यूस किया जाता है। ये स्ट्रेस की वजह से, ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से, ऑक्सीडेशन की वजह से, ट्रॉमा इंजरी की वजह से, या फिर एक्सेसिव स्ट्रेस जो हम लोग मेंटल स्ट्रेस लेते हैं उसकी वजह से जनरेट होता है। तो ये दो तरीके अलग अलग तरीके के कॉक्स हमारे पास हैं। यहाँ पे जो पहला क्लास हमारा एसेक्लोफेनेक का है, ये कौन से क्लास को बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है प्रीफरेंशियल कॉक्स टू। मतलब इसका मतलब भी समझ लीजिए, प्रीफरेंशियल कॉक्स टू मतलब जो प्रीफरेंस ही देगा कि वो कॉक्स टू को ही स्पेसिफिकली जाकर के साइट पे अफेक्ट करे, वो कहलाता है प्रीफरेंशियल कॉक्स टू इनहिबिटर। और इससे फायदा ये है कि इससे आपको बहुत ज़्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होगी, इससे बहुत ज़्यादा अल्सर की प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूटिव नेचर होने के कारण से कॉक्स वन को ये अफेक्ट नहीं कर रहा, प्रीफरेंशियल कर रहा है, प्रीफरेंस ही दे रही है। लेकिन अगर पॉसिबल ना हुआ तो ये कॉक्स वन को भी अफेक्ट कर सकता है। तो इस तरीके से जो एसेक्लोफेनेक का कॉम्बिनेशन यहाँ पे हम देख रहे हैं एसेक्लोफार्म के नाम पे, वो एसेक्लोफेनेक का पहला जो काम है वो आपके एनाल्जेसिक एक्टिविटी को पूरा करना है। एनाल्जेसिक मतलब होता है ऐसे ड्रग जो कि पेन के परसेप्शन को रिवर्सिबल तरीके से ब्लॉक करते हैं। तो ये पेन के कॉज को ब्लॉक नहीं कर रहा, बल्कि पेन के सेंसेशन को रिवर्सिबली ब्लॉक कर रहा है। और ये होता कैसे है, जब कभी भी आप बात करते हो किसी पर्टिकुलर साइट में पेन हो रहा है, तो ये फिर आपके नर्व से आगे ट्रांसमिट होते हुए आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम सीएनएस पे पहुंचते हैं और आपको पेन का एहसास होता है। तो यहाँ पे जो पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल इंफ्लामेटरी सब्सटेंस है प्रोस्टाग्लैंडिन, इसको आप यहाँ पे बंद कर दे रहे हो कॉक्स टू को अफेक्ट करके, तो आपको पेन का एहसास होगा नहीं। दूसरा जो हमारा ड्रग है वो है पैरासीटामोल। पैरासीटामोल के बारे में सब लोग जानते हैं, लेकिन कुछ बुक में केजी त्रिपाठी के लेटेस्ट यानी कि एट्थ एडिशन में ये बोला गया है कि पैरासीटामोल जो अपना एंटीपायरेटिक एक्टिविटी देता है वो कॉक्स वन और कॉक्स टू की बजाय कॉक्स थ्री पे अफेक्ट करके देता है, जो कि हमारे ब्रेन में लोकेटेड है। पैरासीटामोल एंटीपायरेटिक एजेंट है। एंटीपायरेटिक कहने का क्या मतलब है? एंटीपायरेटिक में दो शब्द हैं, एंटी और पायरेटिक। पायरेटिक बना हुआ है पायरोजन से, और पायरोजन का मतलब होता है ऐसे सब्सटेंस जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के किसी भी डेड पार्ट को हम लोग अगर इंट्रोड्यूस करें तो उसकी वजह से हमारा जो बॉडी में एंटर करता है इसे हम पायरोजन कहते हैं। जब ये पायरोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है तो एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन होंगे और उसके कारण से हमारा जो थर्मो रेगुलेटरी सेंटर है वो बिगड़ जाएगा, उसका सेट पॉइंट बिगड़ जाएगा और हमारे बॉडी का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ने लगेगा, जिसे हम बुखार कहते हैं। यहाँ पे पैरासीटामोल इसी टेम्परेचर के बढ़ने के लिए रिस्पॉन्सिबल जो केमिकल मीडिएटर्स है प्रोस्टाग्लैंडिन, इसको भी अफेक्ट करेगा और साथ में जो कॉक्स थ्री रिस्पॉन्सिबल है फीवर की जनरेशन के लिए उसको भी रिस्टोर करेगा और हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर मेंटेनिंग पॉइंट है, थर्मो रेगुलेटरी सेंटर है, हाइपोथैलेमस है, इसको भी रेगुलेट करके आपके बॉडी के टेम्परेचर को वापस से 37 degree centigrade which is a normal body temperature यहाँ पे लेके आने का काम करेगा। तो ओवरऑल तरीके से अगर बोला जाए तो एसेक्लोफार्म प्लस दो ड्रग का कॉम्बिनेशन है, एसेक्लोफेनेक और पैरासिटामोल। एसेक्लोफेनेक आपके लिए पेन किलर का काम करेगा, जिसको हम लोग एनाल्जेसिक बोलते हैं, और एंटीबायोटिक के रूप में पैरासिटामोल आपका बुखार को कम करने का काम करेगा। तो अब आपको समझ में आ गया कि इसका यूज़ किसके लिए करते हैं। इसका यूज़ हम करते हैं ऐसे व्यक्ति को जिसको फीवर है और फीवर के कारण से बॉडी में तेज पेन हो रहा होगा, तो उसके उस दोनों कंडीशन को, फीवर और पेन को मैनेज करने के लिए for short duration of time हम इसको देते हैं। लेकिन इस दोनों में जो एक कैटेगरी का ड्रग है वो कॉमन है, वो है NSAID, जिसके नुकसान भी हो सकते हैं। ये प्रीफरेंशियल है, सेलेक्टिव नहीं है। ऑल्दो सेलेक्टिव होता तो भी इससे कुछ एसोसिएटेड साइड इफेक्ट देखने को मिलते, तो वही है कि आपको अल्सर होने के चांसेस हैं अगर आप लंबे समय तक लगातार इनका यूज़ कर रहे हो तो। दूसरा, इसमें पैरासिटामोल का जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो देखिए 325 mg है, और पैरासिटामोल एक ऐसा ड्रग है जो कि आपके लीवर को डैमेज कर सकता है, और लीवर को डैमेज करने के लिए इसका जो मिनिमम डोज रखा गया है वह है 2000 mg। अगर आप दिन में 2000 mg paracetamol का डोज लेते हैं तो आपके लीवर में डैमेज होने के चांसेस हैं। इसीलिए इस तरह के प्रोडक्ट जिसमें पैरासिटामोल कंटेंट होते हैं उसमें साफ साफ वार्निंग दिया जाता है। यहाँ पे भी आप देखें, taking more than daily recommended dose of paracetamol may cause serious liver damage और एलर्जिक रिएक्शन, जिसके अंदर का एग्जांपल देखो, swelling of the face, mouth, throat और डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, ईचिंग और रैशेस, ये सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं अगर आप पैरासिटामोल का एक्सेस डोज लेते हैं तो। तो इन रेस्पेक्ट टू 2000 ग्राम आप यहाँ पे 2000 मिलीग्राम यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना क्वांटिटी आप ले सकते हैं मैक्सिमम, और वो भी यहाँ पे ध्यान दीजिए शेड्यूल एच कैटेगरी का ड्रग है, जिसका मतलब होता है प्रिस्क्रिप्शन ड्रग, और इसको आप बिना किसी मेडिकल प्रैक्टिशनर के प्रिस्क्रिप्शन से नहीं ले सकते। इनको आपको स्टोर करना है, प्लेस करना है ऐसी जगह पे जहाँ पे लाइट डायरेक्टली नहीं आ रही हो और जहाँ पे टेम्परेचर एक्सीड ना होता हो थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर, ताकि इसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट हैं वो डिटोरिएट ना हो सकें, डिग्रेड ना हो सकें। इनकी एग्जैक्ट क्वांटिटी आपके लिए ज़रूरी है, ओवरडोज कभी ना करें, इससे प्रॉब्लम होगा, प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी भी आ सकती है, लीवर भी डैमेज हो सकता है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।